हेलो स्टूडेंट्स, नेक्स्ट देखेंगे हम एग्जाम्पल नंबर टू क्या कह रहा है। इवेल्युएट करना है फॉलोइंग Integrals पार्ट को, तो स्टार्ट करते हैं फर्स्ट से। देखो Integration e की पावर लॉग e फिर रूट एक्स अपॉन के अंदर x डॉट डी एक्स, ठीक है। अब थोड़ा सा ध्यान देना आप, जब भी हमारे पास एक्सपोनेंशियल की पावर रहती है, ठीक है, लॉग, और मतलब कहने का मतलब है ये वाला बेस, मतलब ये जो बेस है और ये बेस अगर सेम रहता है और लॉग लगा हुआ है, तो ये जो रूट है ना, केवल यही आप डायरेक्टली लिख सकते हो यहाँ पर, ठीक है। ये हम क्लास इलेवन में पढ़ चुके हैं, ठीक है। अब देखो आपको पता है ये रूट अगर कट जाएगा, भाई ऑब्वियस सी बात है रूट एक्स ऊपर है नीचे एक्स है, एक्स का मतलब root x multiply root x ही तो होता है, तो ये एक रूट से एक रूट और चला गया, तो वन अपॉन रूट एक्स बचा। अब इस वैल्यू को क्या मैं ऐसे लिख सकता हूँ, एक्स की power minus half dot d x, ठीक है। अब इसका Integration मैंने आपको कैसे सिखाया है बताओ, इसका Integration मैंने आपको ऐसे सिखाया है, एक्स की power minus half plus one upon minus half plus one plus c. Clear है यहाँ पे? एक्स की पावर कितनी हो गई आपके पास ये बताओ, माइनस हाफ के अंदर आपने प्लस वन कर दिया और वही सेम पावर आपने डिनोमिनेटर में लिख देनी है। क्लियर है यहाँ पे? अब इस पावर को ऐड सब्सट्रैक्ट कर लो जो भी आपको करना है। कितना हो जाएगा देखो, ये एक्स की पावर कितनी हो गई हाफ अपॉन ये पावर हो गई हाफ प्लस सी, ये हो गया टू एक्स की पावर हाफ प्लस सी। इसको आप ऐसे भी लिख सकते हो two root x plus c. बताओ क्या समझ नहीं आया, क्लियर है यहाँ पे? ये हो गया फर्स्ट केस। सेकंड देखो, integration nine log three x, same condition generate हो रही है यहाँ पर भी, थोड़ा फोकस करना। इस थ्री नाइन की जगह मैं थ्री की पावर टू लिख सकता हूँ और इसके मल्टीप्लाई में लॉग थ्री एक्स, ये पावर जो है ऊपर जा सकती है, बिल्कुल जा सकती है, तो थ्री लॉग थ्री और x square dot d x, ठीक है। अब मैंने आपको क्या सिखाया था कि अगर ये वाला बेस और ये वाला बेस सेम हो लॉग में, तो इसका मतलब केवल एक्स स्क्वायर पुट कर सकता हूं मैं यहाँ पर, है ना। और अब इसका Integration ले लो, x cube upon three plus c, बस सिंपल, बिल्कुल आसान है, ठीक है। नेक्स्ट देखेंगे third, integration e three log x और फिर मल्टीप्लाई में एक्स की power four dot d x है। तो लॉग एक्स इसको पावर में भेज दूं क्यूब। अब एक और चीज ध्यान रखना, एक्सपोनेंशियल के अंदर अगर लॉग है और फिर वहां पर x लिखा हुआ है या कोई और भी वैल्यू है, तो केवल इसका आंसर x क्यूब हो सकता है, समझ गए। सेम बेस से पावर ऐड हो जाती है तो ये सेवन हो जाएगा। कितना हो गया, x की power eight upon eight plus c. बताओ क्या समझ नहीं आया, क्लियर है यहाँ पर सभी को? सो, ये कंप्लीट होता है हमारे पास एग्जाम्पल नंबर टू कंप्लीटेड।